नमस्कार दोस्तों दोस्तों मैं नवीन कुमार अपने चैनल लिंग्वेज ओफ प्लेनेट्स में आपका स्वागत करता हूँ सारा संसार भगवान शिव की सेवा पूजा करता है भोले ना जीब जल चाड़ाते हैं अलग-अलग जोतिर लिंगों के दर्शन करने जाते हैं भगवान शंकर को इस समस्त ब्रह्महंड का आधार माना गया है भगवान शंकर की निराकार रूप में सेवा पूजा की जाती है शिवलिंग के रूप में सेवा पूजा की जाती है बगवान शंकर के सबसे ज्यादा अनुयाई सनातन धर्म में सबसे ज्यादा अनुयाई भगवान शंकर के है भगवान शंकर को अर्दनारीश्वर रूप में माना जाता है अर्दनारीश्वर रूप में भी भगवान शंकर की सेवा पूजा होती है 12 जो तिरलिंग हमारे समक्ष मौजूद है जहना भगवान शंकर साक्षात विराजमान है तो दोस्तों क्या है भगवान शंकर और कैसे हम इनकी सेवा पूजा कर सकते हैं कैसे हम इनकी प्राप्ति कर सकते हैं क्या भगवान शंकर को प्राप्त किया जा सकता है क्या भगवान शंकर के दर्शन किये जा सकते हैं आज बात करते हैं दोस्तों इस विशेपर दोस्तों बात उस समय की है जब हमारी उम्र लगभग सत्रे या सोले सत्रे अठारे साल के असपास की थी हम रोज दर्शन करने भगवान शंकर के मंदिर जाया करते थे तो एक दिन हमारे गुरू जी ने हमसे पूछा बोले कि ये बताओ कि तुम दर्शन करने जाते हो दर्शन करने जाने के पीछे तुमारी क्या महत्व कांग्षा है क्या तुमारी इच्छा है क्यों जाते हो दर्शन करने तो हमने उन्हें बोला कि गुरुजी ऐसा है कि हमारे इष्ट है भगवान शंकर भगवान महाकाल हमारे इष्ट है इसलिए हम उनके दर्शन करने जाते है इस रश्टी के संचालन करता है इसलिए हम उनके दर्शन करने जाते हैं परमपिता है इसलिए हम उनके दर्शन करने जाते हैं और हमारे बड़े बुज़र्गों ने ये सिखाया है सनातन धर्म में ये मानिताएं हैं कि भगवाय शंकर क सेवा पूजा करना आवश्यक है तो बोले कि गुरू जी बोले कि ये बताओ कि क्या आज तक हजारों लोग जो भग्मान शंकर के मंदिर जाते हैं जल चड़ाते हैं अलग-अलग तरह से सेवा पूजा करते हैं क्या कभी भगवान शंकर के दर्शन किसी ने किये है तो सच कहें दोस्तों इस बात का जवाब हमारे पास नहीं था क्योंकि हमारे व्यक्तिकात अनुभव में इस तरह की कोई बात कभी नहीं आई थी कि किसी ने भगवान शंकर के दर्शन किये हो तब हमारे गुरुजी ने हमें ये बात समझाई थी कि भगवान शंकर एक शक्ति है एक शक्ति के रूप में ये हमारे मानव शरीर के अंदर वास करते है भगवान शंकर प्राणों के रूप में हमारे शरीर में वास करते है जब भी कोई इनसान कोई काम करने जाता है उसे उस काम के बारे में अंदर से ही इस बात का उसकी अंतरात्मा इस बात को बोलने लगती है ये काम होगा या नहीं होगा या इस काम को करना उचित है या नहीं उचित है ये इनसान के अंदर बैठे भगवान शिव ही है दोस्तों जब भी इनसान कुछ खाता है स्वाद लेता है किसी चीज को सुनता है किसी चीज को कहता है किसी चीज को दिमाग से समझता है किसी चीज के सुन्दरता का वरनन करता है सौंदर उसे अच्छा लगता है कौन सा भोजन उसे अच्छा लगता है इस तरह के जितने भी गुण है ये उस शक्ती के गुण है जो इनसान के शरीर के अंदर मौजूद है जिसे शिव कहते है गुरुजी के अनुसार हमारे शरीर के अंदर जो शिव है वो ही हमें अच्छे बुरे का भान कराते हैं हमारे शरीर के अंदर बैठ कर वो अलग-अलग पदार्थों का स्वाद लेते हैं वो हमारे मुँ से उन शब्दों को कहलवाते हैं जो जरूरी होते हैं अच्छे बुरे की समझ हमको भगवान शिव की कृपा से ही प्राप्त होती है अर्थात वो शक्ती जो एक मनुष्य के शरीर को चलाएमान रखती है वो शिव है जब वो शक्ती इनसान के शरीर से निकल जाती है अर्थात जिसे हम मृत्य होना कहते हैं देहांत होना कहते हैं तब ये माना जाता है कि इसकी मृत्य हो गई अर्थात वो शक्ती इसके शरीर को चोड़ कर चली गई तो दोस्तो जब वो शक्ती शरीर से निकल जाती है तो केवल शव रह जाता है अर्थात शिव विदा हो गए शव रह गया और चाहे शव आपके कितने भी प्रिय आत्मिय जन का क्यों न हो आप उसे ज्यादा समय तक घर में नहीं रख सकते उसका दासंसकार करना ही पड़ता है तो इसे प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप में हम यही मानेंगे कि इस संसार में जो भी महत्तो है जो भी मूल्य है वो केवल शिव का है अर्थात उस शक्ति का है जो इंसान के अंदर इंसान के शरीर को चलाएमान कर रही है इंसान के शरीर के अंदर मौजूद है वो ही शिव है तो दोस्तों इसलिए हमारे शास्त्र कहते हैं कि कभी किसी का दिल नहीं दुखाना चाहिए कभी किसी को कड़वे बचन नहीं बोलने चाहिए कभी ऐसा काम नहीं करना चाहिए जिससे दूसरे को कश्ट हो क्योंकि उसके अंदर भी जो शक्ति विराजमान है वो शिव है यदि आप इस तरह का कोई काम करते हैं तो आप उसके शरीर को नहीं उसके शरीर को जो चोट लगेगी या नहीं लगेगी ये सेकिंडली बात है लेकिन उसके अंदर बैठी शक्ति को कश्ट होगा जो शिव है तो दोस्तों जब ये व्याख्या हमने अपने गुरू जी के मुह से सुनी थी तो हम दंग रह गए थे वास्तव में यदि देखा जाए तो महत शिव का ही है अर्थात महत केवल उसी शक्ति का है जो शक्ति इंसान के शरीर के अंदर मौजूद है प्राणों के रूप में अंतरात्मा के रूप में जो हमारे शरीर को चलाए मान करती है यदि वो शक्ति हमारे शरीर से निकल जाती है तो केवल शव रह जाता है और शव का कोई मूल्य नहीं उसे जल्दी से जल्दी उसका दाह सजकार कर दिया जाता है तो दोस्तों ये व्याक्या हमें बहुत पसंद आई थी, इसलिए हमने इसे आप सब के साथ शेयर किया यदि ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो आप ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ इसे शेयर करें जिससे लोगों को भगवाज शिव की इस व्याख्या के बारे में पता चल सके हैं यदि आपको वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिलकुल न भूले दोस्तो धन्यवाद दोस्तो